नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Laws Master. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अयोध्या केस को। आज 9 नवंबर 2019 को अयोध्या का जजमेंट आया है और अयोध्या में जो जजमेंट आया है वो उस जजमेंट से इलाहाबाद हाई कोर्ट के 30 सितंबर 2010 के निर्णय को पलट दिया है। तो आप लोगों को जैसा कि सबको पता ही चल ही गया होगा कि जो मैन रिलीफ है कि जो मुख्य विवादित स्थल है 2.77 एकड़ का, वो रामलला विराजमान को दिया गया है और अल्टरनेट लैंड फाइव एकड़ की सुन्नी वक्फ बोर्ड को देने का आदेश पारित किया गया है। जबकि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया था 30 सितंबर 2010 को, उसके अनुसार जो तीन पक्षकार थे, रामलला विराजमान, सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड तथा निर्मोही अखाड़ा, तीनों पक्षकारों को एक बटे तीन, एक बटे तीन और एक बटे तीन भूमि देने का जो निर्णय किया था, उस निर्णय को आज अपास्त किया गया है। क्योंकि मुख्य जो विवाद था वो था टाइटल ऑफ the land, और जो टाइटल ऑफ the land होता है वो डिपेंड्स करता है कि एविडेंस के बेसिस पर। जो हाई कोर्ट का जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग वो बेस्ड नहीं था किसी भी एविडेंस पर, क्योंकि बहुत ये मैटर इतना कॉम्प्लिकेटेड था, क्योंकि बहुत सारे लोग, नेतागण, सभी लोग चाहते थे कि इसका विवाद जो है वो मीडिएशन से हो जाए। और आपने देखा भी होगा कि फरवरी में मीडिएशन की कोशिश की गई थी, मीडिएशन की रिपोर्ट मई में सबमिट हो गई। उसके बाद अल्टीमेटली जब कोई रिजल्ट नहीं आया तो अगस्त 2019 में अयोध्या केस की सुनवाई आरंभ हुई और एम सिद्दीकी वर्सेस का जो ये केस था महंत सुरेश दास वाला, उसका जजमेंट, इसमें बाईस बत्तीस अपीलें कुल इलाहाबाद हाई कोर्ट के निर्णय के खिलाफ हुई थी, तो उसका जो नतीजा आज आया है। तो बेसिक्स जो दो ही पक्षकार थे जिनको रिलीफ दी गई है। अब क्वेश्चन आता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या निर्णय दिया था। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो पूरी विवादित ज़मीन थी उसके तीन पार्ट्स किए गए थे और तीनों पक्षकारों को रामलला विराजमान, निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी सेंट्रल बोर्ड को एक बटे तीन, एक बटे तीन हिस्सा दिया गया था। अब क्वेश्चन जब आता है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कोई भी केस होता है, सिविल केसेस होता है, तो उसमें जो रिलीफ मांगी जाती है वही रिलीफ ग्रांट होती है। तो हर व्यक्ति, चाहे वो निर्मोही अखाड़ा हो, रामलला विराजमान हो या सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड हो, सभी लोग चाह रहे थे कि विवादित ज़मीन हमें मिले। तो जहाँ पर निर्मोही अखाड़े का तो दावा ही खारिज हो गया because it was time barred, वो जो सूट था वो टाइम बार्ड था, उस ग्राउंड पर वो दावा खारिज हो गया। लेकिन पाँच एकड़ ज़मीन जो सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को मिली, तो वो कैसे मिल गई, क्योंकि वो तो रिलीफ क्लेम्ड ही नहीं की थी। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 142 की शक्तियों का प्रयोग करते हुए सुन्नी वक्फ बोर्ड को प्रदान की है और 142 की शक्तियों का प्रयोग करते ही हुए ये केंद्र सरकार को आदेश दिया है कि जो मंदिर निर्माण के लिए जो स्कीम वो बनाएगी उसमें उस ट्रस्ट में निर्मोही अखाड़े के सदस्यों को भी स्थान दिया जाए। तो आर्टिकल 142 इंपॉर्टेंट है क्योंकि आर्टिकल 142 में अपने ऑर्डर को इन्फोर्स कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शंस दे सकती है। तो 142 के अकॉर्डिंग ही 5 एकड़ लैंड जो है वो मुस्लिम पक्षकार सुन्नी सेंट्रल बोर्ड को दी गई है और हिंदू पक्षकार को वहाँ पर जो मोन डिस्प्यूटेड लैंड है वो दिया गया है। थोड़ा सा हम इसके बैकग्राउंड में जाते हैं कि what is the disputes. तो जो दोनों पक्षकार थे, रामलला विराजमान और सेंट्रल सुन्नी सेंट्रल बोर्ड, उनके अपने अपने दावे थे। रामलला विराजमान का दावा था कि 12वीं शताब्दी से यहाँ एक हिंदू रामलला विराजमान हिंदू मंदिर था, राम मंदिर था, और पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी और सोलहवीं शताब्दी के बीच में बाबर के जो सेनापति थे मीर बाकी, उन्होंने यहाँ पर बाबरी मस्जिद का निर्माण किया था। और उसके बाद अल्टरनेटिवली दोनों लोग वहाँ पूजा करते रहे। जो मंदिर का जो इनर पोर्शन था वहाँ नमाज होती रही और उसके आउटर लैंड पर जो सीता रसोई और राम चबूतरा था वहाँ पर हिंदू पक्षकार जो थे वो अपनी अपनी पूजा करते रहे। तो सबसे पहले इसके संबंध में कुछ विवाद भी हुए समय समय पर हिंदू और मुस्लिम पार्टीज़ के बीच में। तो अंग्रेज़ों ने दोनों ओर ग्रिल लगवा दी, रेलिंग लगवाई, जिससे हिंदू पक्षकार मुस्लिम पक्षकार के एरिया में ना जा पाए। लेकिन अल्टीमेटली जो मुकदमेबाजी की शुरुआत हुई वो हुई नाइन एटीन एट्टी फाइव से। एटीन एट्टी फाइव में महंत रघुवर दास ने पहला सूट फाइल किया कि जो ओपन लैंड में हिंदू पूजा कर रहे हैं तो वहाँ एक मंदिर का निर्माण कराया जाए। तो वहाँ से सूट्स की शुरुआत की, उसके बाद वो सूट पेंडिंग रहे। लेकिन अगला जो इंसिडेंट्स हुआ वो हुआ 1949 में आफ्टर इंडिपेंडेंस, जब उस जो परिसर था, परिसर के इनर पोर्शन में राम लला की मूर्ति अंदर रख दी गई। तो उसके बाद क्या हुआ, जब डिस्प्यूट हुआ तो सरकार ने पूरे एरिया को अपने कंट्रोल में ले लिया। उसके बाद वहाँ पर जो नमाज है वो बंद हो गई 1949 में। तो 1949 से वहाँ नमाज बंद हो गई और जो पोर्शन पूरा सरकार ने अपने कंट्रोल में ले लिया। इसके बाद धीरे धीरे कुछ और भी सूट्स फाइल हुए। तो अल्टीमेटली 1991 में जो स्ट्रक्चर था बाबरी मस्जिद का वो डिमोलिश किया गया और वो डिमोलिश किया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस में भी काफ़ी दंगे वगैरह हुए और उसकी जांच के लिए सरकार ने लिब्राहन आयोग भी बिठाया गया और एक एक्ट पास हुआ, प्रोटेक्शन जितने भी रिलीजियस प्लेसेस हैं उनकी प्रोटेक्शन के लिए एक एक्ट पास हुआ और ये हुआ उसमें कि जो भी रिलीजियस प्लेसेस हैं जो 1947 में जैसे तक बने हुए थे उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा। और उनको, हालांकि ये जो मैटर था राम मंदिर वाला वो उससे एग्जाम्प्ट हो गया। वो एग्जाम्प्ट इसलिए हुआ क्योंकि 1985 से ही ऑलरेडी डिस्प्यूट्स चल रहा था, तो वहाँ वो एग्जाम्प्ट हो गया। उसके बाद ये मैटर गया, तो सभी पक्षकारों ने अपने अपने दावे किए। तो 30 सितंबर को 2010 में हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया, लेकिन वो जजमेंट किसी भी पक्षकार को सूट नहीं किया क्योंकि उसमें पूरे एरिया को one third one third one third तीनों पक्षकारों को दिया गया था। तो अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट में मैटर आया, काफ़ी कोशिशें हुई मैटर रिजॉल्व कराने के लिए, लेकिन जब नहीं हुआ तो लगातार सबसे लंबी सुनवाई करने वाला ये इतिहास में दूसरा मुकदमा बन गया जिसमें लगातार कंटिन्यूस 40 डेज़ तक सुनवाई हुई थी, 40 दिनों तक सुनवाई हुई और अल्टीमेटली 9 नवंबर 2019 को जो जजमेंट है वो डिलीवर हुआ। और कोई भी फैक्ट जो अयोध्या केस से संबंधित हो वो हम नेक्स्ट वीडियोस में आपको डिस्कस करेंगे। आप देखते रहिए Laws Master. धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Laws Master. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अयोध्या केस को। आज 9 नवंबर 2019 को अयोध्या का जजमेंट आया है और अयोध्या में जो जजमेंट आया है वो उस जजमेंट से इलाहाबाद हाई कोर्ट के 30 सितंबर 2010 के निर्णय को पलट दिया है। तो आप लोगों को जैसा कि सबको पता ही चल ही गया होगा कि जो मैन रिलीफ है कि जो मुख्य विवादित स्थल है 2.77 एकड़ का, वो रामलला विराजमान को दिया गया है और अल्टरनेट लैंड 5 एकड़ की सुन्नी वक्फ बोर्ड को देने का आदेश पारित किया गया है। जबकि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया था 30 सितंबर 2010 को, उसके अनुसार जो तीन पक्षकार थे, रामलला विराजमान, सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड तथा निर्मोही अखाड़ा, तीनों पक्षकारों को एक बटे तीन, एक बटे तीन और एक बटे तीन भूमि देने का जो निर्णय किया था, उस निर्णय को आज अपास्त किया गया है। क्योंकि मुख्य जो विवाद था वो था टाइटल ऑफ the land, और जो टाइटल ऑफ the land होता है वो डिपेंड्स करता है कि एविडेंस के बेसिस पर। जो हाई कोर्ट का जज।